हेलो दोस्तों, मैं हूं मनीष जंघेल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल LAKSHYA ACADEMY। जितने भी RRB ntpc group D aspirant है उसके लिए वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सो प्लीज पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको किसी नोटिफिकेशन या नोटिस के बारे में नहीं बताने वाला हूं। अगर यार आप ऐसी चीजों की अपेक्षा करके दोस्तों इस वीडियो में आए हैं तो प्लीज ये वीडियो आपके लिए नहीं है। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों एक बहुत ही सीरियस इशू के बारे में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पांच सबसे बड़े कारण दोस्तों जिसके चलते RRB इतनी ज्यादा विवादों में है। दोस्तों आज वीडियो में दोस्तों हम पूरा उसी के बारे में बात करने वाले हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज दिल से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ बेल आइकन पर भी हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले कारण की बात करें ईडब्ल्यूएस इश्यूज। बहुत सारे बच्चों को यह लगता है यार कि ये बहुत छोटा मुद्दा है। नहीं दोस्तों, बिल्कुल भी छोटा मुद्दा नहीं है यार, यार ये बहुत बड़ा मुद्दा है। ठीक है दोस्तों, यार बाकी बच्चों को ये लगता है कि यार ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से भी बिलोंग नहीं करते तो उनको ऐसा लगता है कि ये छोटा मुद्दा है। यार ये इसका दर्द दोस्तों सिर्फ वही समझ सकता है जो इस कैटेगरी से बिलोंग करता है। यकीन मानिए यार ये भी बहुत बड़ा मुद्दा है दोस्तों ईडब्ल्यूएस सेक्शन। वास्तविक में यार ईडब्ल्यूएस का मतलब होता है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन। इसके तहत 10% का रिजर्वेशन दिया गया है हमें संविधान में दोस्तों। और यार इसके तहत जो कैंडिडेट आते हैं दोस्तों जिनके पास इसका सर्टिफिकेट है यार वो लगातार ये इशू राइज कर रहे हैं दोस्तों। आपको भी पता है यार जिस टाइम पे ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट दोस्तों अलाउ किया गया था, संविधान में आया था, उस समय यार उतना ज़्यादा चर्चे में नहीं था। लेकिन दोस्तों जब से ये गवर्नमेंट एग्जाम में भी अप्लाई होने लग गया, गवर्नमेंट एग्जाम में भी दस-दस प्रतिशत का रिजर्वेशन इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाले बच्चों को दिया जाने लग गया, तब यार लगातार दोस्तों बच्चों के द्वारा ये सर्टिफिकेट बनवाए गए और यार 2019, 20, 21 के आते तक बहुत सारे सर्टिफिकेट बनकर तैयार हो गया। बच्चों के द्वारा जब ये इशू राइज किया गया और RRB से पूछा गया कि ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट कहां तक एप्लीकेबल होगा, तो RRB के द्वारा कहा गया लास्ट 2018 तक ही ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट एप्लीकेबल होगा। लेकिन दोस्तों आपको पता है यार जब से RRB का नोटिस नोटिफिकेशन दोस्तों कब आया था, 2019 में आया था rrb ntpc का। यार उससे पहले का ही सर्टिफिकेट यहाँ पर एप्लीकेबल किया गया, उससे बाद का नहीं किया गया दोस्तों। मतलब कि 2019-20 में यार बहुत ज्यादा ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनवाए गए। तो यार बच्चों का मेन इशू यही था कि इस टाइम का भी जो सर्टिफिकेट जो अभी बनवाया गया हालों में, उस टाइम के भी सर्टिफिकेट वाले लोगों को ईडब्ल्यूएस का जो सेक्शन है दोस्तों 10% रिजर्वेशन का, उसका लाभ मिले। ये था दोस्तों ईडब्ल्यूएस रिकॉर्डिंग इश्यूज जो यार अभी बहुत ज़्यादा चर्चे में है। जो, जो बच्चे ईडब्ल्यूएस सेक्शन से बिलोंग करते हैं यार उनके लिए ये बहुत बड़ी परेशानी थी दोस्तों। यार इसका भी दोस्तों RRB को क्या किया गया है अभी हाल ही में जो पिछला वीडियो बनाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि सुशील कुमार मोदी जी द्वारा दोस्तों एक कई पन्नों का यार ज्ञापन सौंपा गया है रेलवे मिनिस्टर को दोस्तों, और इस इश्यू को भी वहां पे राइज किया गया है। सो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा यार कि वास्तविक में ईडब्ल्यूएस इशू था क्या। दूसरे सबसे बड़े मुद्दे की बात करें दूसरा सबसे बड़ा कारण रहा दोस्तों लैंग्वेज प्रॉब्लम। यार ये प्रॉब्लम भी कोई छोटा प्रॉब्लम नहीं था दोस्तों। यार बहुत सारे बच्चों के साथ दोस्तों लैंग्वेज से रिलेटेड जो समस्या थी दोस्तों, एग्जाम में लैंग्वेज प्रेफरेंस चॉइस करने का, उससे रिलेटेड जो समस्या है यार ये बहुत ज़्यादा राइज किया गया दोस्तों। मेरे कमेंट बॉक्स में भी यार लगातार बच्चों के द्वारा ये क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। तो यार मैंने भी दोस्तों RRB से डायरेक्ट बात की थी दोस्तों लैंग्वेज प्रॉब्लम को लेकर, तो RRB के द्वारा यही रिप्लाई देखने को मिलेगा कि आपको लैंग्वेज प्रेफरेंस दोबारा चुनने का मौका बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। जिस टाइम पे आपने फॉर्म में डाला था लैंग्वेज प्रेफरेंस जो डाला था उसी के अकॉर्डिंग आपको आपका पेपर देखने को मिलेगा। यार एक बच्चे ने मेरे से पूछा था कि सर मैं स्टार्टिंग में इंग्लिश लैंग्वेज से एग्जाम प्रेफरेंस सेलेक्ट किया था, क्या cbt2 में मैं उसे चेंज कर सकता हूँ? तो दोस्तों मैंने उसी टाइम पर दोस्तों RRB से डायरेक्ट कॉल पर बात की थी, तो यार उनके द्वारा यही रिप्लाई देखने को मिला दोस्तों। उनके द्वारा ये स्पष्ट रूप से कहा गया जिस टाइम पे आपने स्टार्टिंग में फॉर्म भरा था और जो लैंग्वेज प्रेफरेंस सेलेक्ट किया था उसी के अकॉर्डिंग आपको अपना पेपर देखने को मिलेगा, उसमें किसी भी प्रकार का कोई चेंजेस नहीं किया जाएगा दोस्तों। RRB के द्वारा डायरेक्ट ये बातें कही गई थी। तो यार लैंग्वेज इश्यू भी दोस्तों एक बहुत बड़ी समस्या थी, क्योंकि यार बहुत सारे बच्चों के साथ ये समस्या है कि स्टार्टिंग में उन्होंने लैंग्वेज प्रेफरेंस कुछ और डाला था, अब वो किसी और लैंग्वेज में पेपर देना चाहते हैं या देखना चाहते हैं दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल that यार सबसे ज्यादा प्रॉब्लम तो इंग्लिश लैंग्वेज वालों का देखने को मिला दोस्तों। उनके द्वारा ये बातें कही गई थी कि उन्होंने स्टार्टिंग में क्या किया था, सीबीटी वन के लिए इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट किया था, लेकिन यार cbt2 में दोस्तों वो चेंज करना चाहते हैं अपना लैंग्वेज, मतलब इंग्लिश अगर इंग्लिश है तो अब हिंदी में करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि उनको पेपर दोनों लैंग्वेज में देखने को मिले। क्योंकि आपको भी पता है यार जिन्होंने एग्जाम में लैंग्वेज प्रेफरेंस इंग्लिश सेलेक्ट किया था दोस्तों उनको इंग्लिश में ही पेपर देखने को मिलता है दोस्तों, हिंदी में बिल्कुल देखने को नहीं मिलता है। तो यार बहुत सारे बच्चों के साथ ये समस्या थी, वो तैयारी स्टार्टिंग में तो इंग्लिश लैंग्वेज प्रेफरेंस सेलेक्ट कर लिए थे, स्टार्टिंग में उन्होंने एग्जाम उसके अकॉर्डिंग दिया भी, लेकिन यार cbt2 में दोस्तों क्या कर रहे हैं बच्चे, जीके का सेक्शन दोस्तों मैक्सिमम क्या कर रहे हैं, हिंदी में पढ़ना प्रीफर कर रहे हैं दोस्तों, जिसकी वजह से वो चाहते हैं कि वो इंग्लिश और हिंदी दोनों एग्जाम लैंग्वेज प्रेफरेंस रख सके ताकि वो बेहतर तरीके से एग्जाम में पेपर समझ सके और दे सके। तो यार ये इशू भी बहुत सारे बच्चों के द्वारा राइज किया गया था, जिसके चलते दोस्तों RRB बहुत ज्यादा विवादों में रही दोस्तों, और RRB के द्वारा लगातार दोस्तों बच्चों के इशूज क्या किया गया दोस्तों, नकारा किया या फिर अनदेखा किया गया, जिसके चलते RRB आज बहुत ज्यादा विवादों में रही। थर्ड प्रॉब्लम की बात करें, तीसरा सबसे बड़ा कारण था दोस्तों आरआरसी ग्रुप डी में सिलेक्शन के लिए मेडिकल स्टैंडर्ड को बढ़ाना। आपको भी पता है दोस्तों RRB के द्वारा जो हाल ही में नोटिस जारी किया गया उसमें दोस्तों बहुत सारे पोस्ट का क्या किया गया, मेडिकल स्टैंडर्ड को बढ़ा दिया गया, जिसके चलते दोस्तों RRB विवादों में रही, क्योंकि ये सबसे बड़ा इसका रीजन था दोस्तों यार जिनकी उम्र दोस्तों लगातार बढ़ते जा रही है और उन्होंने ग्रुप डी का फॉर्म भरा है, अगर आप मेडिकल स्टैंडर्ड बढ़ाओगे दोस्तों तो वो तो ऐसे भी बाहर हो जाएंगे यार मेडिकल स्टैंडर्ड के चलते, क्योंकि आप मेडिकल स्टैंडर्ड अगर लगातार इंक्रीज करोगे तो यार जिनकी उम्र लगातार बढ़ती जा रही है उनको दोस्तों मेडिकल में क्वालिफाई करने में दोस्तों दिक्कत होगी, जिसके चलते दोस्तों ये लगातार बच्चों के द्वारा ये इशू राइज किया गया और उसी के चलते RRB अभी भी विवादों में लगातार है दोस्तों। बात कर लेते हैं नेक्स्ट मुद्दे की। दोस्तों अगले रीजन की, तो अभी तक RRB के विवादों में रहने का सबसे बड़ा कारण था Rrb ntpc CBT one result. दोस्तों आपको ही पता है यार RRB CB NTPC CBT one result कितना बड़ा मुद्दा था दोस्तों। बच्चों के द्वारा लगातार दोस्तों प्रोटेस्ट किए गए, आंदोलन किए गए। आप देख सकते हैं बिहार में यार जो स्थिति बनी हुई थी दोस्तों Rrb ntpc result आने के बाद जो इतना बड़ा व्यापक आंदोलन किया गया, जिसके चलते दोस्तों क्या किया गया, RRB के द्वारा सीबीटी वन रिजल्ट का दोस्तों वापस ले लिया गया और रिवाइज रिजल्ट जारी करने के लिए दोस्तों फिलहाल अभी कमेटी डिसाइड किए गए हैं दोस्तों, और कमेटी का रिजल्ट क्या आता है ये आपको 4 मार्च को देखने को मिल ही जाएगा दोस्तों। अब यार ntpc cbt one result में दोस्तों मुद्दा क्या था, मुद्दा यह था दोस्तों RRB के द्वारा सात गुना सात लाख कैंडिडेट दोस्तों, मतलब 20 गुना कैंडिडेट लिए जाने थे यार, लेकिन जब Rrb ntpc का सीबीटी वन का रिजल्ट आया दोस्तों उसमें 20 गुना कैंडिडेट ना होकर दोस्तों 20 गुना रोल नंबर सेलेक्ट किए गए दोस्तों, जिसके चलते RRB लगातार विवादों में रही दोस्तों। इसके तहत दोस्तों लगभग 7 लाख कैंडिडेट लिए जाने थे यार, लेकिन दोस्तों इन्होंने लगभग लगभग 3.84 लाख कैंडिडेट ही दोस्तों लिए, जिसके चलते दोस्तों क्या हुआ, RRB लगातार विवादों में रही दोस्तों। और विवाद का सबसे बड़ा कारण यही था दोस्तों Rrb ntpc CBT one result. बात कर लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट मुद्दे की। बात करें दोस्तों अगले सबसे बड़े मुद्दे की, तो आरआरसी ग्रुप डी एग्जाम के लिए सीबीटी टू का नोटिस जारी करना, ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा था दोस्तों, जिसके चलते RRB लगातार विवादों में रही। आपको भी पता है यार जिस टाइम पे दोस्तों Rrb ntpc का इशू राइज हुआ था दोस्तों, जिस दिन बच्चे आंदोलन में उतरे थे, आप देख सकते हैं बिहार के अलग अलग जगहों में राजेंद्र नगर रेलवे स्टेशन टर्मिनल पे दोस्तों बच्चों के द्वारा प्रोटेस्ट किया जा रहा था। जस्ट उसी टाइम दोस्तों क्या किया गया, RRB के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया और उसमें स्पष्ट रूप से कहा गया कि अब आरआरसी ग्रुप डी में भी दोस्तों आपको सीबीटी टू देखने को मिला। यार इसके बाद से ही बच्चों के जो आंदोलन थे दोस्तों वो बहुत ज्यादा व्यापक हो गया दोस्तों। और यार इस आंदोलन को दोस्तों इतना ज्यादा गर्माहट होने का, इतना ज्यादा भड़कने का सबसे बड़ा रीजन तो दोस्तों ये भी था कि यार जिस टाइम पे आंदोलन स्टार्ट हुआ उसी दिन आरआरसी ग्रुप डी के द्वारा दोस्तों क्या किया गया, ये नोटिस जारी किया गया और कहा गया कि अब आरआरसी ग्रुप डी के एग्जाम में भी आपको सीबीटी टू देना पड़ा। ये भी एक रीजन था दोस्तों जिसके तहत इतना बड़ा आंदोलन हुआ। ये भी एक बड़ा मुद्दा था जिसके चलते RRB लगातार विवादों में रही। बात कर लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट मुद्दे की। ये प्रॉब्लम दोस्तों अभी तक मैंने आपको जितने प्रॉब्लम बताए उन सभी प्रॉब्लमों की जड़ थी ये कारण स्टूडेंट की अपील को RRB द्वारा लगातार अनदेखा किया जाना। यार आपको भी पता है दोस्तों ईडब्ल्यूएस की रिकॉर्डिंग जो इश्यूज थे दोस्तों समय समय पर बच्चों के द्वारा ये लगातार राइज किए गए। लैंग्वेज से रिलेटेड जो इश्यूज थे दोस्तों वो भी समय समय पर बच्चों के द्वारा लगातार राइज किए। उसके बाद दोस्तों जब सीबीटी वन का रिजल्ट आया, ठीक है दोस्तों, सीबीटी वन के रिजल्ट के बाद से ही यार RRB के द्वारा दोस्तों जो रिजल्ट जारी किया गया था वो लगातार विवादित रही दोस्तों। आपको भी पता है यार सीबीटी वन रिजल्ट आने के बाद जस्ट दूसरे या तीसरे दिन से ही दोस्तों ट्विटर में एक महा और व्यापक आंदोलन देखने को मिला, जिसमें लगभग लगभग नाइन मिलियन तक ट्वीट किया गया था दोस्तों। और नाइन मिलियन ट्वीट के बाद भी आप सोच सकते हैं RRB के सर पर दोस्तों जू तक नहीं रहेंगी दोस्तों। RRB के द्वारा कोई भी प्रतिक्रिया जारी नहीं की गई दोस्तों, कोई भी इस पर क्या किया गया दोस्तों, एक्शन नहीं लिया गया। RRB के द्वारा किसी भी तरीके का इस पर जवाब देखने को नहीं मिला, जिसके चलते आपको नतीजा देखने को मिला दोस्तों। उसके अगले ही दिन राजेंद्र नगर टर्मिनल स्टेशन पर दोस्तों पटना के बहुत बड़ा व्यापक आंदोलन की शुरुआत हो गई दोस्तों। और उसके दूसरे ही दिन दोस्तों जब ग्रुप डी एग्जाम से रिलेटेड दोस्तों नोटिस जारी किया गया उस आंदोलन के दरमियान ही यार उसमें जब कहा गया कि अब ग्रुप डी में भी सीबीटी टू देखने को मिलेगा, उसके बाद से ही दोस्तों इस आंदोलन ने कुछ अलग ही रूप देखने को मिला दोस्तों, और जिसके चलते इतनी ज़्यादा RRB विवादों में रही यार। और अब आप अभी का स्थिति देखिए दोस्तों, अभी RRB के द्वारा एक कमेटी डिसाइड किया गया दोस्तों, और उस कमेटी के द्वारा दोस्तों लगातार बच्चों के कंसर्न या सजेशन मंगाया गया है दोस्तों, और उस कंसर्न या सजेशन पर RRB के द्वारा अभी विचार किया जा रहा है। अब देखते हैं दोस्तों चार मार्च तक क्या रिप्लाई आता है RRB का। सो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेरा मुख्य उद्देश्य यही था यार कि मैं आपको दोस्तों वो सभी इश्यूज एक्सप्लेन कर सकूं बेहतर तरीके से कि यार वास्तविकन में कौन से वो इश्यूज हैं जिसके चलते RRB लगातार विवादों में रही। सो दोस्तों आपको पूरा मुद्दा समझ में आया होगा यार। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज दिल से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और हाँ बेल आइकन पर भी हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ।